लेकिन धरातल के ऊपर अगर कुछ लोग काम नहीं करना चाहेंगे तो माननीय उपराज्यपाल महोदय, आपकी सोच, आपकी शक्ति, आपकी आवाज़, आपका निर्णय नीचे लागू नहीं होगा। एक बाजार के अंदर अब दो दुकानें खुली हैं, बाकी दुकानें बंद हैं, कौन आएगा उस बाजार के अंदर? चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने कहा शनिवार रविवार बंद होगा, उनको किसके कहने पर उन्होंने कहा और किसने उनको आदेश दिया, उन्होंने कैसे घोषणा करी, कहाँ ये तय हुआ और अब क्यों बदल दिया गया? असमंजस की स्थिति किन किन लोगों ने पैदा करी? सरकार उसके विषय के अंदर उत्तर देने का प्रयास करे। उन्होंने कहा एलजी साहब चाहते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन चाहती है। अगर एडमिनिस्ट्रेशन को एक घोषणा उनके माध्यम से करी गई, फिर उन पर विश्वास क्यों नहीं करा गया? तो फिर ये कैसे हो गया कि तीन दिन बंद तीन दिन खुला? तो क्या उनके साथ जो विचार विमर्श वो गलत था? मैं माननीय उपराज्यपाल महोदय से प्रार्थना करना चाहता हूँ, कृपा करके कभी भी चार बजे के बाद किसी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के अंदर जाइए, वहाँ के दृश्य दृश्य देखने का प्रयास करिए, कोई नहीं होता वहाँ।
ऑन रिकॉर्ड में बहुत बहुत स्वागत है और आज ऑन रिकॉर्ड पे हमारे गेस्ट जो हैं वो ऑफ द कैमरा उन्होंने हमें काफ़ी सवाल जो है वो बताए और एक साथ उन्होंने कई सवाल जो है प्रशासन पे भी उठाए। हॉस्पिटल के जो है हॉस्पिटल के जो वर्किंग है उस पर लेके उनके कई ज़्यादा जो है रिजेंटमेंट्स हैं। उससे पहले मैं जो है civil administration sir Ashok Gupta sir, civil administration जैसा वर्क कर रही है जम्मू में खासकर, क्या Ashok Gupta ji उससे सेटिस्फाइड हैं? क्या वो वर्क इनफ है इस कोरोना जो इस वायरस से बचने के लिए, या फिर और जो है वो कदम उठाने चाहिए थे?
इस सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो पहले व्यक्ति इस कुर्सी पर थे, जिनको एक्सपीरियंस था, वो किताब है किसी ने बनाई या आगे क्या हमको कदम उठाने चाहिए उसके विषय के अंदर विचार करा, क्या लोगों को बुला करके अच्छा क्या है बुरा क्या है, किस तरह से होना चाहिए, किसके विषय के अंदर हम कर रहे हैं, उनसे बैठ करके विचार विमर्श करें, किया किसी ने? नहीं करा। तो प्रश्न तो उठेंगे। मेरे संबंधित तो कोई आपने निर्णय लेना है, मुझे बुलाया नहीं गया, मेरे रिप्रेजेंटेटिव को कॉल नहीं किया गया, मुझसे बैठ करके चर्चा नहीं हुई, सही है कि गलत है वो तो वो बता सकता है। लेकिन एक बाजार के अंदर अब दो दुकानें खुली हैं, बाकी दुकानें बंद हैं, कौन आएगा उस बाजार के अंदर? या एक बाजार के अंदर दस दुकानें खुली हैं, चालीस बंद है। मैं समझ नहीं पा रहा कि जिनके विषय के अंदर बैठ कर के आपको निर्णय करने का प्रयास करना है, जिनके विषय के अंदर आप विचार कर रहे हैं, जिनको सहयोग के माध्यम से आप निर्णय करेंगे, उनको कोई बुलाने का प्रयास नहीं करना चाहता।
आप चेंबर ऑफ कॉमर्स और ट्रेडर्स एसोसिएशन की बात करें,
किसने बुलाया?
चेंबर ऑफ कॉमर्स अरुण गुप्ता जी वहाँ पे गए थे।
मैं अधिकारियों के विषय के अंदर बात कर रहा हूं, किसी संस्था के विषय के अंदर बात नहीं करना चाहता।
एडमिनिस्ट्रेशन ने स्वयं जिनके विषय के अंदर निर्णय करना था किसको बुलाया गया। फिर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने कहा शनिवार रविवार बंद होगा। उनको किसके कहने पर उन्होंने कहा और किसने उनको आदेश दिया, उन्होंने कैसे घोषणा करी, कहाँ ये तय हुआ और अब क्यों बदल दिया गया? असमंजस की स्थिति किन किन लोगों ने पैदा करी? सरकार उसके विषय के अंदर उत्तर देने का प्रयास करे। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अधिकारियों को श्रीमान जो जो वहाँ के प्रधान हैं, उन्होंने घोषणा करी शनिवार इतवार को बंद होगा, लॉकडाउन होगा। उनके साथ किसने विचार विमर्श करा?
उनका कहना है हमने कनक मंडी के जितने भी वहाँ पे एसोसिएशंस हैं और और जो इंडस्ट्रीज़ की एसोसिएशन है, हमने उनसे बात करके ये निर्णय पे पहुँचे।
उन्होंने कहा कि श्रीमान एलजी साहब चाहते हैं। आपने इंटरव्यू नहीं सुना उनका।
मैंने खुद उनका इंटरव्यू किया था।
उन्होंने कहा फिर आप उस इंटरव्यू को खोलिए। उन्होंने कहा एलजी साहब चाहते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन चाहती है। अगर एडमिनिस्ट्रेशन को एक घोषणा उनके माध्यम से करी गई, फिर उन पर विश्वास क्यों नहीं करा गया? अगर एक रिप्रेजेंटेटिव को बोला लोगों से संपर्क करने के उपरांत आप व्यवस्था की पालना करने के बाद आप घोषणा करो, उन्होंने करा ना, तो फिर ये कैसे हो गया कि तीन दिन बंद तीन दिन खुला? तो क्या उनके साथ जो विचार विमर्श वो गलत था? फिर आप पूछते हैं कि ये है क्या? ये लेबॉर्ट्री है, जिस लेबॉर्ट्री के अंदर आकर के कोई भी व्यक्ति बैठ करके चर्चा करने का प्रयास करना चाहता है, वो लेबॉर्ट्री नहीं होनी चाहिए। मैं समझता हूँ अभी जो डिप्टी कमिश्नर है, अभी जो डिविजनल कमिश्नर है, अभी जो अधिकारी हैं, अभी जो कमिश्नर म्यूनसिपैलिटी है, ये बैठ करके एक किताब का निर्माण करने का प्रयास करें। वो किताब आने वाले व्यक्ति के लिए स्वर्ण अक्षरों के अंदर लिखी जाए और जो कमियां होंगी वो अगली बार पूरी की जाएं। इस बार की कमियां पिछले बार क्या थी वो किताब के अंदर लिख करके उस पर, ये एक परिवार है, परिवार लोग, परिवार एडमिनिस्ट्रेशन, परिवार मिलकर के कोरोना को कैसे भगाएगा, जब तक ये विचारधारा नहीं आएगी। एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस के माध्यम से दुकानें बंद करना, दुकानें खोलना, ये कोरोना को भगाने का माध्यम नहीं है। मैं खुद ये विचार करके बोलूँ कि ये जम्मू मेरा परिवार है और इस परिवार के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन और मैं एक परिवार का हिस्सा हूँ। जबरन नहीं, मेरा मन करे मुझे बाहर नहीं जाना है, मेरा मन करे मुझे कोरोना को नहीं भगाना है, मेरा मन करे ढाई लाख लोग हिंदुस्तान के अंदर हो गए हैं, मेरा मन करे जम्मू के अंदर इतने लोग मर रहे हैं, मेरी पार्टिसिपेशन क्या है। जिस दिन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर बड़े बड़े लोग बैठ करके खुद उस परिवार का हिस्सा बन जाएंगे, तो मैं समझता हूँ ये लॉकडाउन के विषय के अंदर एक सरल परिभाषा उसको समाप्त करने की होगी। और अगर आप हॉस्पिटल के विषय के अंदर जो हमने बात करी, मुझे नज़र नहीं आ रही।
सर उससे पहले मैं हॉस्पिटल पे आऊँगा, लास्ट में हॉस्पिटल पे ज़रूर मैं बात करूँगा।
जी।
और दो प्रश्न सर, एक तो आपने कहा कि शॉप्स बंद और खोलना, आ, सरकार ये लॉजिक देती है कि अगर ये बंद नहीं किएंगे तो सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होगी, बाज़ार में लोग आएंगे, शॉपिंग करेंगे, और आज कहीं ना कहीं उसका फ़र्क भी दिख रहा है। दूसरी एक बात और सर, उस पर मैं आपका खास तौर पर दू, दूसरा सवाल, दूसरा मैं आप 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 कंटिन्यू कीजिएगा।
सोशल डिस्टेंसिंग को आपके बीच में एक प्रश्न अभी। मैं प्लीज़ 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 नहीं नहीं, आप आप ज़रूर कहें। एक ऑफिसर जिसको घेरे हुए बीस लोग हैं, उसके सिक्योरिटी वाले, उसके साथ उसके काम करने वाले लोग, वो सोशल डिस्टेंसिंग है। मैं फोटोग्राफ आपको दूंगा। एक अफसर चल रहा है, उसके साथ बीस लोग उसको घेरे हुए हैं। कहाँ सोशल डिस्टेंसिंग है भाई? कहने के लिए है। एक सफाई कर्मचारी काम करने वाला है, उसके हाथ के अंदर ग्लव्स नहीं है, उसके मुंह के ऊपर मास्क नहीं है, वो नाली के अंदर अंदर जा करके हाथों से सामान को निकाल करके गंदगी ऊपर डालने का प्रयास कर रहा है। कहाँ है सोशल डिस्टेंसिंग? कहाँ उसके विषय के अंदर विचार? मैं भाषण अच्छा दे सकता हूँ, लेकिन प्रैक्टिकली जब मुझे काम करने की ज़रूरत आएगी, मैं पास होऊंगा तो फेल होऊंगा, ये मेरा काम बताएगा मुझे।
एक बात और सर, अ, कई सारे डॉक्टर्स, कई सारे एक्सपर्ट्स ने कहा एयरबॉर्न है ये कोरोना, अब इस पे जो है बहस हो रही है, मगर उसके साथ साथ एक डिसीज़न देखा हमने जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का, क्योंकि आपने उनकी बात की, उन्होंने कहा कि सैनिटाइजिंग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एयरबॉर्न है, सैनिटाइज सैनिटाइजेशन जिस तरीके से हमने पहली वेव में की थी इस बार वो करके कोई फ़ायदा नहीं है। उस पर मेयर साहब ने भी एक अपना बयान दिया, आपने भी सुना होगा।
जो बाहर सारी सैनिटाइजेशन हो रही है, आप पठानकोट चले जाओ, गुरदासपुर चले जाओ, हिमाचल चले जाओ, सब जगह सैनिटाइजेशन, वो गलत है। जम्मू वाले ठीक है। आप टीवी ऑन करो, एक व्यक्ति जिसके पास कुछ पैसे थे, उसने उस पैसों से एक सिलेंडर मंगवाया, उसने अपने आसपास के क्षेत्र को खुद सैनिटाइज करा क्योंकि उसका मन कर रहा था। एम्स के अंदर सैनिटाइजेशन नहीं हो रही, दिल्ली के अंदर सैनिटाइजेशन नहीं हो रही, हरियाणा के अंदर नहीं हो रही, महाराष्ट्र के अंदर नहीं हो रही, पंजाब के अंदर नहीं हो रही, हिमाचल के अंदर नहीं हो रही। अब इसका उत्तर तो वो जो व्यक्ति कह रहे हैं वो सरल भाषा के अंदर देने का प्रयास कर सकते हैं। सैनिटाइजेशन ही अगर क्षेत्र की नहीं होगी तो हम क्या मौके और व्यवस्था के अनुसार चलने का प्रयास करना चाहते हैं? ऐसा नहीं चलने वाला है।
अब एक विषय पे आते हैं, बहुत ज़्यादा important, health care system sir. Health care system पे बात करेंगे और जिस तरीके से हमारे हॉस्पिटल्स, खासकर जम्मू सिटी के हॉस्पिटल जिस तरीके से वर्क कर रहे हैं, उनकी कार्यकली आपको कैसी लग रही है? और दो चीज़ों पे मैं आपका जो है ध्यान जो है वो डालना चाहता हूँ। एक तो इस समय शॉर्टेज है खासकर डिजिटल थर्मामीटर की, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके साथ साथ ऑक्सीमीटर की शॉर्टेज भी हुई है और ऑक्सीमीटर का रेट जो है वो कहीं पंद्रह सौ, कहीं सोलह सौ, कहीं अठारह सौ रुपये इस तरीके से मिल रहा है।
जो हॉस्पिटल का सुपरिटेंडेंट है जिसको चलाने की व्यवस्था है, इमरजेंसी आ गई उसको क्या क्या चाहिए, उसको खरीदने की पावर नहीं है। एक परचेजिंग कमेटी बनाई हुई है, उसकी कॉरपोरेशन बना दी है, कॉरपोरेशन को ऑर्डर देंगे, वो चार दिन के बाद टेंडर निकालेगा, पंद्रह दिन टेंडर होगा, उसके बाद सामान आएगा। इमरजेंसी कैसे पूरी होगी? थर्मामीटर नहीं है, थर्मामीटर लाने हैं, उसका एक टेंडर निकलेगा, इतनी देर में लोग मर जाएंगे। तत्कालिक व्यवस्था के अंदर वो जो सुपरिटेंडेंट है उसको पावर्स दी जाएं, को तत्कालिक किस तरह से उस सामान को मंगवाए, लोगों की रिक्वायरमेंट को पूरा करे, व्यवस्था का निर्माण करे और वो आदमी ना मर जाए सिर्फ थर्मामीटर के कारण। ये व्यवस्था नहीं है। फिर वो जो व्यक्ति हमने कहा था कि हमने जो लोग डेपुटेशन पर भेजे हुए हैं हॉस्पिटल के, इमरजेंसी होने के कारण सारी छुट्टियां रद्द कर दी गई, अस्पताल के अंदर डॉक्टर काम करेंगे, कोई पैरामेडिकल स्टाफ बाहर नहीं जाएगा, छुट्टियां रद्द कर दी गई। लेकिन डेपुटेशन के अंदर आज भी एसएमजीएच मेडिकल कॉलेज से कुछ लोग जो हैं कॉरपोरेशन के अंदर भेजे हुए हैं, वापस नहीं आ रहे, उनका टेंडर प्रोसीजर ही नहीं हो रहा है। वो सारे तीन के तीन लोग उठा करके कॉरपोरेशन ले गई है। फिर कहाँ हम तो राज्यपाल महोदय के आर्डर को भी मानने का प्रयास नहीं करना चाहते। मैं माननीय श्रीमान डुल्लू जी से कहना चाहता हूँ, कृपा करके, राज्यपाल बहुत अच्छे आदमी हैं जिन्होंने सत्तर वर्ष के अंदर जितने भी बड़े कॉलेजेस हैं वहाँ ऑक्सीजन प्लांट दिए हैं। कृपा करके सत्तर वर्ष की सरकारें नहीं दे पाई, सत्तर वर्ष की व्यवस्था नहीं दे पाई। आज जिस बात के लिए हमको तैयारी करने का प्रयास करना चाहिए था वो सत्तर वर्ष के अंदर नहीं हुआ, आज पहली बार हुआ है। लेकिन धरातल के ऊपर अगर कुछ लोग काम नहीं करना चाहेंगे तो माननीय उपराज्यपाल महोदय, आपकी सोच, आपकी शक्ति, आपकी आवाज़, आपका निर्णय नीचे लागू नहीं होगा तो कामयाबी नहीं प्राप्त होने वाली है। नीचे लागू कैसे हो? डॉक्टर उतने ही हैं, नाइट भी काम कर रहे हैं, सुबह भी काम कर रहे हैं, उसमें से बीमार भी हो रहे हैं, आगे प्रबंध नहीं है, बच्चे वही हैं काम करने वाले, पैरामेडिकल स्टाफ वही है, कहाँ से निर्माण होगा? क्योंकि ये जो परिस्थितियां हैं लगातार बढ़ने का प्रयास करना चाहती हैं और उसी के बीच में हमने फैसला कर लिया कि पचास बच्चे, पचास बंदे देखेंगे जी ओपीडी के अंदर। एसएमजीएच के अंदर अगर 120 डिलीवरी केसेस आते थे, अब 50 लेंगे, 70 कहाँ जाएंगे?
बाहर के जितने भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर हमारी व्यवस्था है है ही नहीं। चार बजे के बाद आप जाओ, वहाँ कोई नहीं होता। किसका निर्माण करने का प्रयास कर रहे हैं हम? कहाँ है धरातल पर व्यवस्था? चरमरा गई है। मैं माननीय उपराज्यपाल महोदय से प्रार्थना करना चाहता हूँ, कृपा करके कभी भी चार बजे के बाद किसी डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के अंदर जाइए, वहाँ के दृश्य दृश्य देखने का प्रयास करिए। कोई नहीं होता वहाँ। रेफर करते हैं। Medical college Doda refer, Kishtwar refer, Kathua refer, Hiranagar refer, Samba refer, बाकी भी रेफर। तो कहाँ निर्माण होगा, कैसे निर्माण होगा, किस आधार पर होगा, इसके विषय के अंदर बैठ करके हमको विचार करने का प्रयास करना होगा।
प्रिंसिपल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का एक इंटरव्यू मैंने किया और उन उनसे मैंने ऑक्सीजन पे ही बात की और ऑक्सीजन प्लांट पे। उन्होंने कहा आपको गलत खबरें हैं, हमारे पास सफिशेंट जो है ऑक्सीजन यहाँ पर है और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हमारी वो ऑक्सीजन जो पहले थी उससे ज़्यादा मात्रा में हमारे पास है और ज़रूरत पड़ेगी तो हम और भी मंगा लेंगे।
एक ऑक्सीजन प्लांट लगा है जो अभी अभी काम कर रहा है। कृपा करके प्रिंसिपल को उठाइए, उसको साथ में ले जाइए, उसको करो ये 130 वेंटिलेटर हैं, उस ऑक्सीजन प्लांट से 130 वेंटिलेटर चला करके बता। अगर वो चला जाएगी कामयाबी। 4.5 प्रेशर चाहिए उसमें, तब जा कर के बनता है। उसको कहते हैं 100 प्रेशर। जो ये प्लांट है ये 92 देते हैं। मैं वो बात बता रहा हूँ जो पता नहीं किसको मालूम है कि नहीं है, लेकिन 92 प्रेशर होने के उपरांत वेंटिलेटर नहीं चलेगा। वेंटिलेटर के ऊपर बैठा हुआ पेशेंट को अगर ऑक्सीजन प्राप्त नहीं होगी तो हम क्या करने वाले हैं, किस दिशा के अंदर अग्रसर हो रहे हैं। फिर हम क्या करते हैं, फिर वो जो आप लिक्विड, वो जो सिलेंडर हैं उन पर प्रेशर देने का प्रयास करते हैं। ले आओ सिलेंडर भाई, जम्मू वाले ने बंद कर दिए जी सिलेंडर जी, तीन फैक्ट्रियां जी, अब कहीं और से ले लो भैया, अब वहाँ का प्रबंध होगा जी। लेकिन मैं क्या प्रश्न करना चाहता हूँ कि जिस प्लांट के माध्यम से ये सारी व्यवस्था का निर्माण करना होगा उसका प्रेशर ही नहीं है भाई साहब।
क्या ये हमारे अतुल डुल्लू साहब या एलजी साहब को नहीं पता?
मुझे जानकारी नहीं है, आप उनसे ले लीजिए। मैंने एक पत्र कल लिख रहा हूँ श्रीमान अतुल डुल्लू और एलजी साहब को, उसका उत्तर क्या आएगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन एट प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस के अंदर इस सारे विषय पर चर्चा करने का प्रयास करना चाहता हूँ।
एक अल्टरनेटिव अगर सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को आप देना चाहें, एक अल्टरनेटिव क्या होगा?
ऑक्सीजन के विषय के अंदर एक ही बात कहूँगा, जो स्वस्थ मंत्रालय के आप जनरेशन प्लांट लगाइए और उसके टेंडर के अंदर लिखिए हंड्रेड परसेंट प्रेशर वाला। और एलजी साहब से मेरी चर्चा हुई इस विषय पर, उन्होंने कहा गुप्ता साहब बड़े शॉर्ट दिनों के अंदर इसका निर्माण करने का प्रयास करूंगा और कई करोड़ का ये है। माननीय एलजी साहब ने इस बात को माना है कि मैं अभी एक प्लांट तत्कालिक अस्पताल के अंदर हंड्रेड परसेंट जनरेशन प्रेशर जिसमें हो और फोर पॉइंट फाइव वाला मैं उसके अंदर उसको देने का निर्माण करना चाहता हूँ। और शायद मुझे लगता है उसका पत्र अभी मैं इंक्वायर करूँगा, साढ़े चार बजे के करीब निकलना था, जिसके लिए पैसे रिलीज़ करने थे, जो दिल्ली से श्रीमान एलजी महोदय ने, जो हमारे स्वास्थ्य मंत्रालय के मंत्री महोदय हैं, उन्होंने उसी टाइम वो कहने पर ही पैसे रिलीज़ कर दिए और वो एलजी साहब के पास आ गए। अब एलजी साहब ने साढ़े चार बजे इस बात की सूचना देनी है कि उसका टेंडर किया जा रहा है। पर जिस व्यक्ति ने टेंडर करना है, मैंने उससे भी बातचीत करी है। अब देखते हैं उसके विषय के अंदर अगर वो प्लांट जनरेशन प्लांट 100 परसेंट वाला 4.5 प्रेशर वाला अगर लग जाता है, उसके निर्माण के लिए सिर्फ 12 दिन चाहिए, 12 दिन के अंदर लग जाता है, तो मैं समझता हूँ ये जो ऑक्सीजन पूरे देश के अंदर की समस्या, जम्मू कश्मीर के अंदर उसका कोई समस्या नहीं आएगी और समाधान होगा। लेकिन एक बात माननीय श्रीमान डुल्लू जी आपसे फिर कहना चाहता हूँ, अगर एसएमजीएच हॉस्पिटल के अंदर 120 औरतें गर्भपात करवा, मतलब उनका बच्चा पैदा होता है, तो आप कहते हैं 50 के ऊपर हम लेंगे नहीं, तो ये भयानक स्थितियां पैदा होने वाली हैं। और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन से कहना चाहता हूँ, कोई निर्णय करने से पहले जम्मू परिवार जिसे कहता हूँ, जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन भी है, लोग भी हैं, उनके साथ बैठ करके चर्चा करने के उपरांत करिए। अनहोनियाँ और घर बैठ करके निर्णय करने वाले कभी इस परिवार को कामयाबी की राह पर लाने का प्रयास नहीं कर पाएंगे। और कोई भी डिप्टी कमिश्नर है वो अपनी एक किताब बना करके जाए एक्सपीरियंस की, ताकि आने वाला अगला लाभ ले। इस सारी समस्या का समाधान ये समझ करके कि लोगों को नुकसान दे करके गरीबों के विषय के अंदर कोई विचार करने का प्रयास नहीं करना चाहता। एक रेड़ी वाला, एक फड़ी वाला, एक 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 बाजार के अंदर घूमने घूम करके सामान बेचने वाला, और जब आप लॉकडाउन लगाने की परिस्थितियां पैदा करेंगे, कुछ पुलिस वाले उनको भी तंग करने का प्रयास करना चाहते हैं। गरीबों को अगर वेयर हाउस के अंदर आपने अनुमति दे दी कि वहाँ बिल्कुल खुला रहेगा, तो किराने की दुकानें बंद कर दी, ये किस तरह का निर्णय है?
कंफ्यूजन में है कहीं ना कहीं जो हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन। एक
एडमिनिस्ट्रेशन कभी कंफ्यूजन के अंदर नहीं रहनी चाहिए।
एडमिनिस्ट्रेशन जब कंफ्यूजन के अंदर जाएगी, तब आपातकाल की स्थितियाँ कभी पैदा नहीं हो सकती हैं। एडमिनिस्ट्रेशन को लोगों का सहयोग, मैं पहले कहा, हम एक परिवार, एडमिनिस्ट्रेशन और जम्मू के लोग मिल करके निर्णय लें, मिल करके फैसला करें, मिल करके हम लोग ये तय करें कि हमको आगे कैसे बढ़ना है, इस कोरोना से कैसे लड़ना है। आगे भी कोरोना को हमने मार दी है, आगे भी कोरोना को भगाया है, इस बार भी भगाएँगे, लेकिन सहयोग दोनों का रहेगा तो डंडे के साथ नहीं कोई चीज़ होगी। परिवार के अंदर डंडा जब चलेगा, एक दूसरे का सर फटेगा और वैसी परिस्थितियाँ कभी पैदा नहीं होने देंगे। एडमिनिस्ट्रेशन से भी मैं प्रार्थना करना चाहता हूँ, मिल करके सुझाव के माध्यम से इसको पूरा करने का प्रयास करें। और अभी शादियों का सीजन है, उसके विषय के अंदर भी विचार किया जाए। लेकिन कोरोना से लड़ना सबसे प्रथम अधिकार है। और ये बात कि हम ये रमज़ान को छूट दे रहे हैं, हमने वहाँ वो जो ए, क्या कहते हैं उत्तर प्रदेश के वहाँ पर संग, एक बहुत बड़ा विशाल लोगों को इकट्ठा करने का, या चुनाव के अंदर या यहाँ नवरात्रों के अंदर, ये बातें नहीं चलने वाली हैं भैया। सबको एक दृष्टि से देख करके हम एक निर्णय लें कि हम कोई ऐसा फैसला जिसमें लोग इकट्ठे हों, चाहे वो शादियों का है, चाहे वो रिलीजियस है, चाहे सोशल है, उसको बिल्कुल समाप्त करने का प्रयास करें। और ये जो एक वातावरण शहर के अंदर के मतभेद हैं एक सिस्टम को लागू करने के लिए, उसको तोड़ा जाए, समाप्त किया जाए और आपस में एक परिवार बन करके हम इसको चलाने का प्रयास करें। कोई बड़ी से बड़ी ताकत, अगर पाकिस्तान के युद्ध को हमने पैंसठ और इकहत्तर के अंदर लोगों ने, आर्मी ने मिल करके बनाया, ये तो कोई कोरोना घर के अंदर है, देश के अंदर है।
तो आप यहीं पे अशोक गुप्ता जी ने जो है वो अपनी बात रखी और कई प्रश्न जो है एडमिनिस्ट्रेशन और हेल्थ केयर डिपार्टमेंट पे उठाए और प्रश्न जो है वो बहुत जेन्युइन लॉजिकल बात है। जवाब जो है वो अतुल डुल्लू साहब को देना पड़ेगा और और अधिकारी जो भी इससे रिलेटेड हैं। You are watching the First State, कैमरे के पीछे जसविंदर सिंह, मैं गौहर साइनिंग ऑफ फ्रॉम।